कैसे हैं आप? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सबसे पहले आज मैं बता देती हूँ कि आज मैं अपनी वीडियो में क्या क्या शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने मिल लिया था सबसे पहले एक मीशो से एक कुर्ता, तो उसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूँगी और जो मुझे काफ़ी किफ़ायती दाम में मिला है। और दूसरा, हमने कुछ बनाए थे क्राफ्ट घर को डेकोरेट करने के लिए, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग उठा करके फेंक देते हैं इधर उधर और हमें नहीं पता होता कि वो हमारे काम में भी आने वाले हैं, तो वो भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके अलावा छुट्टियाँ पड़ी थी तो छुट्टियों में हम गए थे बच्चों की नानी के घर, यानी कि अपने घर पीहर, और वहाँ पर मेरे भतीजे का हुआ था मुंडन। और हमारे यहाँ पे है garganga, तो हम वहाँ पे नहाने गए थे, वहाँ पे ही हमारे बाल उतरते हैं बच्चों के, छोटे-छोटे बच्चों के, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप वहीं से कहीं से मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप वहीं से रिलेटेड है या फिर आप कहाँ से देख रहे हैं ये वीडियो, और आपके यहाँ पे किस तरह की पूजा पाठ होती है या बाल कहाँ पर उतारे जाते हैं। तो ये काफ़ी मतलब मेरे लिए एक्साइटमेंट वाली वीडियो है, क्योंकि हम लड़कियाँ तो बस ही खुश होते रहते हैं ना कि घर गए हैं, पीहर गए हैं, और मम्मी पापा से जब मिलते हैं तो जो एनर्जी मिलती है, तो वही एनर्जी के साथ इस वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, पूरी वीडियो ज़रूर देखना। <laughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी ये वीडियो।
मैंने लिया था मीशो से ये कुर्ता और ये मुझे मिला था फाइव ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में। और इसका जो प्राइस है अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट पे काफ़ी हाई है, सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड के आसपास है, लेकिन मीशो पर ये काफ़ी सस्ता मिला और इसकी क्वालिटी भी मुझे बहुत पसंद आई है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये इतना अच्छा भी दिखेगा और इतना अच्छा लगेगा, लेकिन मन खुश हो गया इसको लेने के बाद में। और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और जो इसके ऊपर कढ़ाई करी गई है, जो एम्ब्रॉयडरी का वर्क है, वो भी बहुत फिनिशिंग से बहुत ही सुंदर लग रहा है, जैसा कि आप इसको देख सकते हैं। लेंथ भी इसकी काफ़ी अच्छी है और मुझे मतलब ओवरऑल बहुत अच्छा लगा। तो जब मैं घर पर गई थी तो मुझे ये घर पर रखे हुए कप की स्टैंड है, पहले इसके अंदर ग्लास रखे हुए थे बट वो अभी टूट गए, तो मैंने इसको मॉल्डेड क्ले से पहले इसको अच्छे से फिक्स करके चिपका दिया। बाद में मैंने ये बॉल पुट्टी बॉल पुट्टी का आ, एक डोर तैयार करा और उसके मैंने फ्लावर भी बनाए।
फ्लावर कैसे बनाने हैं अगर आप ये देखना चाहते हैं तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के चेक कर लेंगे। तो यहाँ मैंने अलग-अलग तरीके के फूल बनाए और इन फूलों को आप चाहे तो गीले हैं, जैसे जैसे बॉल पुट्टी ताज़ी ताज़ी रहती है ना तो उस टाइम पे आप बना लीजिए, चिपका लीजिए या फिर फेविकॉल की हेल्प से चिपका लीजिए। इसके बाद मैंने जैसो अप्लाई किया, जैसो अप्लाई करने के बाद में मैंने इनको कलरफुल तरीके से इनके ऊपर कलर कर दिया है। आप चाहे तो एक कलर का भी रख सकते हैं। तो मैंने तो थोड़ा डिफरेंट रखा क्योंकि वो थोड़ा अच्छा लगता है, सुंदर लगता है देखने में। और उसके बाद मैंने ये गोल्डन कलर इसके ऊपर किया था तो काफ़ी अच्छा मतलब लुक लग रहा था देखने के बाद। मुझे ये फ्लोटिंग फ्लावर पॉट बनाना था, तो जैसे लगता है ना कि ऊपर से फ्लावर गिरते हुए नीचे। अब इससे क्या हुआ कि देखिए अब ये मेरे काम में आ गया। अब घर वाले तो इसको फेंकने वाले थे लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा यूज़फुल बना दिया है। सेकंड, मेरे पास ये जो कलर आते हैं, कलर की एक बॉटल फिर से खाली हो गई थी वहाँ पर कलर करते करते, तो वहाँ भी सोचा कि चलिए कुछ इनका भी कुछ बना देते हैं। तो यहाँ मैंने ये बनाया था पिकॉक और ये इस तरह से आप फेविकॉल की हेल्प से इसको चिपकाते जाइए, बनता चला जाएगा ईज़िली। और यहाँ इसको मैंने कलरफुल कलर कर दिया है पिकॉक को हाईलाइट करने के लिए। और कलर आपको पता ही है मैं एक ही कलर यूज़ करती हूँ, एक्रेलिक कलर यूज़ करती हूँ और फिर ये ख़राब भी नहीं होते हैं, तो काफ़ी टाइम तक चलते हैं और अच्छे भी लगते हैं। देखिए आप मार्केट से इसी तरह की छोटी-छोटी चीज़ें खरीदते हैं ना तो बहुत पैसे खर्च इन्वेस्ट करते हैं, आप खर्च कर देते हैं उनके ऊपर। और ये बहुत आसान तरीका हो जाता है बनाने का। यहाँ मैंने इसको हैंग करने के हिसाब से बना दिया है और छोटा सा मनी प्लांट था वहाँ पर, तो मैंने इसके अंदर मनी प्लांट भी लगा दिया। आप देखिए बहुत प्यारा, चाहे आप इसको रख सकते हैं। और यहाँ हमारी तैयारी हो चुकी है गंगा नहान के लिए जाने के लिए। और ये है मेरा भतीजा छोटू सा कुशाग्र। और यहाँ पे हम रेडी हो चुके हैं जाने के लिए। आज इसका मुंडन कराना है, बाल वाल कटवाने हैं। तो हम लोग सब सो सो के उठे थे, खाना पीना तैयार किया क्योंकि वहीं नहाना था, तो दो दो बार कौन नहाएगा। तो सब देखिए हम कितने मतलब गंदे गंदे से लग रहे हैं देखने में। और सब लोग तैयार होकर के चल दिए हैं। तो बच्चों के बड़े मतलब मज़े आए थे। और फिर हम पहुंच गए गंगा घाट पर और यहाँ हम अपना सामान वामान उतार रहे हैं। सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी पहुँचें और जल्दी जल्दी नहाएं, जल्दी से छोटू के बाल उतरवा दें। और मेरी मम्मी है, उनको पैर में थोड़ा चोट वोट आई हुई है, वो गिर गई थी, तो वो बेचारी बड़े मतलब अजीब से चल रही हैं। ये मैं बैठी हुई हूँ अपने भतीजे को लेकर के और यहाँ पे अब स्टार्ट हो जाएगा उसके बाल उतरने। तो सब बच्चे इंतज़ार देख रहे, मतलब बच्चे मज़े ले रहे हैं, देखो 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 ये गंजा होने वाला है। <laughs> और यहाँ उसके बाल उतरने, पहले स्टार्टिंग में बेचारा नहीं रोया था और आगे से बहुत अच्छे से उसने बाल उतरवाए, लेकिन पीछे से जैसे ही नंबर आया तो उसका इतना रोना शुरू हो गया कि बड़ी मुश्किल से हम उसके बाल उतरवा पाए थे।
और नहाने गए तो उसको नहला करके लाए थे, लेकिन कोई वीडियो बनाने वाला ही नहीं था क्योंकि सब लोग गंगा नहाने के लिए उतर गए थे, कूद गए थे अंदर। तो वहाँ मैं वीडियो नहीं शूट कर पाई, लेकिन धीरे धीरे हमने जो भी जो भी मेरे मोमेंट थे वो मैं कैचअप करती गई। नहा धो करके हम लोग तैयार हो गए हैं और ये पंडित जी हैं वहाँ पर, जो पंडित जी पूजा करते हुए उसके ऊपर सतिया बना रहे हैं। और हमारे यहाँ यही होता है कि बाल उतरवाते हैं बच्चे के, जो नवजात बच्चे के जो बाल होते हैं वो गंगा में प्रवाह कर दिए जाते हैं। तो यहाँ बच्चों ने बहुत एंजॉय किया और मैं भी काफ़ी टाइम के बाद यहाँ पर गई थी। जब हम छोटे थे तब जाते थे, लेकिन शादी के कम से कम कुछ भी नहीं तो सात आठ साल बाद मैंने फिर से garganga देखी थी और काफ़ी मज़ा आया। तो उसके बाद हम सभी ने यहाँ पूजा पाठ कर ली है, पंडित जी ने कलावा वगैरह बांधा और टीका लगाया है। तो सभी लोग हम लोग अपने कलावे बंधवाते हुए, तो ये garganga का नज़ारा है। हरिद्वार गंगा से थोड़ा सा छोटी होती है, लेकिन बहुत आनंद है। बचपन में बहुत चीज़ें यहाँ देखी हैं और यहाँ पर बच्चे आइसक्रीम का लुत्फ़ उठाते हुए और हम सभी खाना आना खा रहे हैं, तो मैंने सबकी वीडियो वीडियो शूट कर ली है। और आप मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना, भूलना नहीं है। तो यहाँ झूला वूले भी लगे हुए थे, तो उस टाइम पे थोड़ा मॉर्निंग में हम थोड़ा जल्दी गए थे तो उतनी झूला बच्चों को नहीं मिल पाई। हाँ, जो भी थी उन पर बच्चों ने अच्छे से झूला झूला है। और भाई पीहर की जो बात होती है उसका तो मज़ा ही कुछ और होता है। तो आप कितना एंजॉय करते हैं और आपका पीहर कहाँ है, आपके मम्मी पापा कहाँ रहते हैं, तो थोड़ा थोड़ा सा मुझे ज़रूर बताइएगा।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके जाना क्योंकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा आपको तो आपको वीडियो आप मिस कर देंगे। तो please like, share and subscribe. Thank you very much.